ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रो सादर जैसी क्रश्ण हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यह राशी पले 19 अक्तोबर 2024 शनिवार का दिन है कार्तिक महा के कृष्णपक्ष की दूतिया तिती है भरणी नामक नक्षत्र होगा और मेस रासी में चंद्रमा विरा शक हो तो अद्रक खाकर के यात्रा का शुभारंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुभा नो बजे से शुरू होकर कि साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुभ एवं मांगलिक कारिक्रम आपको संपादित नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का नि जोकी तुला राशी में वहीं चंद्रमा मेस राशी में मंगल ग्रह मिथुन राशी में बुद्ध ग्रह तुला राशी में देव ग्रु ब्रहस्पती जोकी व्रशब राशी में शुक्र ग्रह व्रश्चिक राशी में शनेदेव कुंब राशी में राहुग्र मीन राशी म उत्तम उसरप्राप्त हो सकते हैं सुर्योदै सुबा 6 बच के 23 मिनिट पर होगा तथा सुर्यास्त शाम को 5 बच के 41 मिनिट पर होगा शुब मुर्त की अगर हम बात करें शनिवार का दिन है और शनिवार के दिन जो सबसे पहला चोगडिया रहेगा वो सुबा 7.5 बचे से लेके 9 बचे तक शुब का चोगडिया उसके बाद दोपार 12 बचे से लेके 1.5 बचे तक 4 का चोगडिया दोपार 1.5 बचे से लेके 3 बचे तक लाब का चोगडिया तथा दो परबात तीन बजे से लेके साड़े चार बजे तक अमरत का चोगडिया रहेगा इस दोरान यदि आप कोई भी शुबकारी करते हैं, मांगलिक कारी करते हैं, नया काम करते हैं तो आपको अधिक से अधिक फाइदे का संय योगनिर्मेत हो सकता है अब हम आपको मेस से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का दैनिक राशी फल पताने जा रहे हैं, हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंत तक देखेगा और देखने के बाद अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी कर दिएगा करके आपको फाइदा होगा तथा संतान की प्रगति के भी शुब समयाचार आपको प्राप्त होंगे उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुब फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं ब्रशब रासी की आज आप अपनी जिम्मेडारियों को बखुबी अंजाम देंगे साथ ही आपकी अपनी होबी संबंदी कारियों में रुची रहेगी घर के बड़े वुजुर्गों का प्रेम तथा आशिरवाद बना रहेगा सामाजी कल्यानकारी संस्था में आपका उत्तम योगदान रहेगा जिसकी वजह से आपकी प्रसंसा होगी दूसरों की पारिबारिक मामलों में उलजने से आपको बचना चाहिए अनथा आपको नुकसान हो सकता है उपाई के रूप में किसी भी गरीब व्यक्ति को आटा या गेहूं का दान करेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते ही मिथुन राशी की कोई शुब समयचार मिलने से मन में प्रसनता बनी रहेगी धन की आवक जावक लगी रहेगी और परिवार के सांथ किसी धार्मी कत्वा सामाजिक आयोजन में भाग लेने का आउसर भी प्राप्त होगा विवाह योग्य व्यक्तियों की विवाह की बात आगे बड़ेगी दिन के दूसरे पक्ष में कोई ऐसा समाचार मिलेगा जिससे घर में खुशिया अचानक व्याप्त हो जाएगी कारिक्षित्र में पहले जो आपने मेहनत की थी उसके उत्तम परिणाम भी आपको देखने को मिलेंगे उपाई के रूप में मचलियों को आटे की गोलियां डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की इस समय दिल की बजाए दिमाग से काम लेने की अवशकता है गरह स्थितियां आपके पक्ष में बनी हुई है अतहाब अपने काम को पूरी गंभीरता वसंजिगीदी से अनजाम दे भविशी को लेकर कोई सकरात्मक योजना बनेगी शाश्की कारियों को सुलजाने के लिए किसी अनुभव विक्ति का सहयोग आपको मिलेगा जिससे उलजे हुए सभी काम आपके सुलज जाएंगे और कुछ लोग आपके खिलाप नकरत्मक वातावरन बनाने का प्रयास करेंगे लेकिन वो सफल नहीं हो पाएंगे उपाई के रूप में यदि आप भोजन के बात में कोई भी फल खाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं सिंगरासी की किसी प्रतिष्ठित व्यक्ती से मुलाकात आपकी सफलता के द्वार खोलेगी धार्मिक क्रिया कलापों में भी आप व्यस्त रहेंगे लोगों के साथ मेल जोल बढ़ेगा तथा पुराने तनाओं से आपको मुक्ती मिलेगी यह समय अपनी आर्थिक इसिती को मजबूत करने का है इसलिए पूरी महनत से अपने कारियों के परती समर्पित रहे दूसरों के मामलों में ज़्यादा इंटर्फेर करने से आपको नुकसान हो सकता है और उपाई के रूप में यदि आप गाय को मसूर की डाल रूटी के साथ रख करके खिलाएंगे तो आपका दिन शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आज दिन पूर्णतह व्यस्तत हैगा और शाशकी कारियों में आपको बड़ी सफलता और विजय हासिल होगी अब अपनी सुजबुज द्वारा अपने विरोधियों को परास्त करने में सक्षम रहेंगे तथा अपनी क्षमता को कारियर, प्रोफेशन, आध्यात माधी कारियों में लगाएंगे रूजमर्रा के देनिक कारिय बड़ी आसानी से पूर्ण होते जाएंगे परन्तु कई मामलों में धैर इसे काम लेने की आउशकता है जल्दबाजी तथा लापरवाही की वजह से कारियों में किसी प्रकार की रुकावट आ सकती है अर्थिक मैमलों में इस्थितिया आपके पक्ष में नहीं है इस समय फिजूल खर्ची पर नियंतरन आपको रखना बहुत आवश्य होगा और उपाई के रूप में पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आपको अपने कारियों के सकारत्मक परिणाम हासिल होंगे इसलिए अपने कारियों के प्रती पूरी तरह निस्ठावान रहे सांथी सामाजिक गति विदियों में भी आपकी उपस्तिती बनी रहेगी भूमे भवन भाहन खरीत फरोक्त का काम भी संपन हो जाएगा ध्यान रखे कि आपका ही कोई नजदी की मित्र आपके खिलाप कोई शडियंत्र फेला सकता है इसलिए ऐसे लोगों से बचना आपके लिए बहुत आवश्य होगा और विध्यार्ति आपने लक्ष को ध्यान में रख करके आगे बढ़ेंगे तो आवश्य ही उनको फाइडा होगा और उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में कच्चा दूद और गंगा जल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक दो होगा भगिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की आज अपना ध्यान भावी लक्ष की और पूरी तरह आपके अंद्रित रखे आपको उज़ित परिणाम हासिल होंगे और अपने आप में चमतकारिक रूप से उर्जा और आत्मेश्वास आप महसूस करेंगे लोगों से संपर्क करने का दाइरा आपका बढ़ेगा और आपको लाभपरद इस्तितियां निर्मित होगी परन्तु अपनी दिन चरिया संबंदित कारियों को व्यवस्तित पूर्ण तरीके से निप्टाने का प्रियास करें व्यस्तिता के बावजोच सामाजी कारियों में आपका ध्यान बना रहेगा कोई भी काम जल्द बाजी न करें और व्यवसाय में बदलाव या परिवर्तन की संभाव नाए प्रबल होगी कभी-कभी मंदी की वज़े से मन आपका विचलित हो सकता है और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की समाई पिछली गलतियों से या कमियों से सीख लेकर के आगे बढ़ने का है जो महनत आज आप करेंगे उसके दूर गामी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे अपने नजदी की संबंदों को आपको बरकरार रखने की आवशक्ता होगी अपने जीवन में किसी प्रकार की कोई नई शुरुवात भी आप करेंगे कभी कभी फालतू कामो और दोस्तों के साथ गूमने फिरने में आपका समय वितित होगा जल्दबाजी में कोई भी नड़ने न करें और उपाई के रूप में लाल कुमकुम का तिलक लगा करके निकलना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज आप अपनी लोकपृता के साथ साथ अपने संपर्क को भी बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहेंगे नए मित्र नए लोग आपके जीवन में आ सकते हैं जिनके माध्यम से आपको एक नई शुरुबात करने का आउसर मिलेगा अपने व्यक्तित्यों को आपको और अधिक प्रभावी बनाना चाहिए अज किसी भी प्रकार का लोन या उधार लेने की योजना न बनाएं क्योंकि भविश्य में उसे चुकाने में दिक्कते आपको उत्पन हो सकती है सांथी किसी भी व्यक्ति के साथ धन संबंदी लेंदेन बिल्कुल न करे कई बार ज़्यादा सोच विचार करने से हाथ से कोई काम निकल सकता है इसलिए ऐसे कारियों से आपको साउधानी बरतना चाहिए और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज कई प्रकार की गती विदियों में आपकी व्यस्तदा बनी रहेगी सांथी सामाजिक दाईरा बढ़ेगा कहीं से मन मताबिक आपको फाइदा भी होगा धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी मिलेगा मैन सम्मान के साथ साथ संतान की उन्नती और प्रगती के समाचार भी आपको प्राप्त हो सकते हैं अंजान व्यक्ती से साथान रहे पैसू का लेंदेन करते समय परम साथानी की आउशक्ता होगी नए लोगों से व्यभार करते समय भी आपको बच करके रहना चाहिए और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में गुर चडाना आपके लिए शुपफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज का दिन पारिवारिक तथा आर्थिक दोनों दरश्टी से शुपफल प्रदान करने वाला है व्यक्तिगत कारियों में सफलता मिलने से मानसिक शान्ती आपको अनुभव होगी कठिन से कठिन कारियों के परिणाम आप अपनी दरण निश्चय सक्ती से निकालने में सक्षम हो जाएंगे कभी-कभी दूसरों की बातों में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं इसलिए इस प्रकार के कारियों से आपको साउधान रहना चाहिए जल्दबाजी में कोई भी निर्णे न करे कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में आ सकता है जो आपको सही सलह देगा जिसके कारण आपको आगे चल करके बहुत अधिक फाइदा हो सकता है और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि आप मिसरी और सोफ खां लेंगे तो आपका दिन शुपफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा, कमिन करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी करश्टन सादर धन्यवार